दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ daad Khaj Khujli या फिर Fungal Infection के द्वारा जो हमें दाने हो जाते हैं या दांत हो जाते हैं, खुजली होने लगती है या बहुत ज़्यादा वहाँ पे रेड रेड हमारा जो स्किन होता है वो पूरा लाल हो जाता है, तो घरेलू रेमेडी के द्वारा आप किस तरीके से उन दानों को, उन खुजली को, दांत को पूरी तरीके से ख़त्म कर सकते हैं, वो भी बिना किसी नुकसान के। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसा ही घरेलू नुस्खा और बहुत ही इजी ये नुस्खा है। इसको बनाना भी आसान है, लगाना भी आसान है और इसका इस्तेमाल करके आप अपने शरीर में कहीं पे भी आपको दांत खाज खुजली की समस्या है या दानों की वजह से है या Fungal Infection की वजह से है, उन सभी को आप बहुत ही कम समय में दूर कर सकते हैं। सो चलिए गाइस, इस रेमेडी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, मैंने यहाँ पे लिया है 100 ग्राम के लगभग कच्ची हल्दी। कच्ची हल्दी की जगह पे आप यहाँ पे जो पिसी हुई किचन वाली हल्दी होती है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप कच्ची हल्दी इस्तेमाल करते हैं तो ये बहुत जल्दी और कम समय में ज़्यादा फ़ायदा आपको पहुंचाएगी। कच्ची हल्दी antiseptic, antifungal, antibacterial properties से भरपूर होती है। इसमें बहुत ज़्यादा पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसमें आपको मल्टीविटामिन्स मिलते हैं। इसमें आपको जितने भी कैल्शियम है या फिर जितने भी पोषक तत्व जो हमारे शरीर के लिए ज़रूरी होता है, स्वास्थ्यवर्धक होता है, वो सारी ही चीज़ें इसमें मौजूद होती हैं। हल्दी जो होती है ये आपके दानों से हुए Fungal Infection या फिर दानों से हुए जो दांत खाज होती है उसको दूर करती है। वहाँ की त्वचा में अगर आपके रैशेस आ गए हैं या रेडनेस आ गई है या फिर वहाँ पे स्पॉट्स पड़ गए हैं, उसको भी ये तेज़ी से क्योर करने लगती है। आपको क्या करना है, हल्दी को लेना है, इसे पील करना है, वॉश करना है एंड इसके बाद छोटे-छोटे इसके क्यूब करके एक मिक्सर जार में ऐड कर लेना है, जिस तरीके से मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। ये जो नुस्खा आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों, ये आपके किसी भी तरीके की दांत खाज खुजली हो या फिर बहुत पुराने समय से आपको खुजली की समस्या हो रही हो, कुछ टाइम बाद सही हो जाती हो, फिर अनदर से मतलब मंथली चेंज होते रहते हैं, वेदर जैसे चेंज होता है उस हिसाब से ये आ जाती है। ये ना ठीक हो रही हो तो उसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। अब आपको इसमें ऐड करना है aloe vera gel. Aloe vera gel plant base का ही लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि हमें इसे स्किन में इस्तेमाल नहीं करना है, हमें मतलब अपने चेहरे के लिए इस्तेमाल नहीं करना है, हमें इसे इस्तेमाल करना है Fungal Infection के लिए। तो वहाँ पे आप जितना ज़्यादा प्लांट बेस चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। आपको इसके एजेस को यानी कि कांटों को निकाल लेना है और इसे भी छोटे-छोटे टुकड़े में कट करके मिक्सर में डाल देना है। अब आपको इसे करना है ग्राइंड।
तो ग्राइंड करने के बाद कुछ इस तरीके से हमारा पेस्ट रेडी होगा। आपको इसमें पानी ऐड नहीं करना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। सिर्फ और सिर्फ एलोवेरा प्लस आपको कच्ची हल्दी का इस तरीके से पूरा पेस्ट बना के रेडी कर लेना है। सो गाइज, ये पेस्ट आपका यहाँ देख सकते हैं, बिल्कुल स्मूथली फाइन सा ये पेस्ट आपका रेडी हो गया है। अब इस पेस्ट में आपको ऐड करना है ऑयल। तो आपको यहाँ पे ऐड करना है नीम ऑयल, यानी कि जितनी चीज़ें हमने इसमें ऐड कर रहे हैं वो सारी की सारी एंटीसेप्टिक है, एंटी फंगल है और एंटी बैक्टीरियल है। किसी भी तरीके का आ, आपके कीटाणु होता है या फिर वायरस होता है उसको तेज़ी से ख़त्म करती है हल्दी और नीम का तेल। सो, आपको यहाँ पे कम से कम दो चम्मच के करीब नीम का तेल ऐड करना है। आप चाहे तो मार्केट वाला नीम का तेल या फिर घर में ही बना हुआ जिस तरीके से मैंने बनाया हुआ है वो भी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। नीम हमारी फंगल प्रॉपर्टीज़ के लिए, यानी फंगल के जो जितने भी जीवाणु होते हैं, कीटाणु होते हैं, उनको नष्ट करने के लिए बहुत ही ज़्यादा मददगार होती है और ये तेज़ी से वहाँ की स्किन को क्योर करती है। इसके साथ साथ अगर आपको ज़रा से भी ईचिंग हो रही है या खुजली हो रही है, बार बार रह रह के खुजली होती है, तो वो समस्या को भी दूर कर देती है। सो इसे आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप इसे एक हफ्ते बना करके नॉर्मल टेम्परेचर रूम पे इसे रख सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। इससे ज़्यादा आपको इसे नहीं स्टोर करना है और आपको इसे डेली ही लगाना है। जहाँ पे भी आपको समस्या हो सिर्फ उस एरिया में ही आपको लगाना है। तो इसे लगाना कैसे है ये भी मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रही हूँ। जिस तरीके से अगर आपको आपके हाथ में, पैर में या गले में या पीठ में या स्टमक में कहीं पे भी आपको खाज की समस्या है, खुजली की समस्या है या दाद हो रखे, तो सिर्फ उस एरिया में ही आपको इसको लगाना है। और इस तरीके से पूरी चारों तरफ, यानी कि जितना जितनी जगह पे, जितनी एरिया में आपको उस प्रॉब्लम है दाद खाज की, सिर्फ उतनी ही जगह आपको लगाना है और इसे फैला लेना है। फैलाने के बाद आपको छोड़ देना है इसे सूखने के लिए। परमानेंट ये पूरी तरीके से अच्छे से सूख जाए उसके बाद आपको इसे वॉश कर लेना है। तो ये डेली ही आपको करना है और दिन में कम से कम तीन बार इसे ज़रूर इस्तेमाल करना है। ये इस्तेमाल करेंगे आपके जितने भी दांत खाज की समस्या है वो दूर होगी, उससे जो खुजली होती है, इचिंग होती है वो दूर होगी, वहाँ जो स्पॉट्स पड़ जाते हैं वो भी दूर हो जाएंगे अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं। तो तुरंत तो कोई चीज़ हम इस्तेमाल करते हैं होम रेमेडीज़, जैसे कि आप सभी जानते हैं, थोड़ा सा टाइम लेती हैं, लेकिन ये बिना किसी नुकसान के आपके समस्या को दूर कर देती हैं। सो गाइज़, आप इसे बना करके एक हफ्ते के लिए स्टोर कर सकते हैं। ख़त्म हो जाता है तो आप अगेन से इसे बना के रख सकते हैं। सो, उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी हो, तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा।
वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा विद बेल आइकन के साथ, ताकि कोई भी मेरी अपडेट या नोटिफिकेशन आए आपको सबसे पहले मिले। सो चलिए गाइस, फिर से मिलते हैं एक और न्यू अनदर वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।